नमस्कार दोस्तों, आपने देखा ही होगा द्रव्य को वहन करने वाले साधन जैसे पाइपें, टंकियां आदि गोल क्यों होती हैं। तो इसके पीछे का एक बड़ा सिंपल सा कारण है, वह कारण है कि द्रव के दाब को नियंत्रित करना। अर्थात इन टंकियों में कोई भी कोण नहीं होता, जिसके कारण प्रत्येक बिंदु अपने पास स्थित अन्य बिंदु से समदूरस्थ दूरी पर स्थित होता है, जिससे द्रव्य का दाब सभी ओर समान ओर से लगता है तथा यह अत्यधिक उच्च दाब सहन कर सकता है व इसके फटने की आशंकाएं कम हो जाती है। आपने देखा होगा पानी को ले जाने वाले टैंकर, पाइपें, गैस सिलेंडर, pani ki tankiyan आदि इसी कारण गोलाकार बनाई जाती हैं ताकि उनके चारों ओर पानी का दाब समान रहे। यदि वे aayatakaar या vargakar बनाए जाएं तो उनमें अनेक कोण आ जाएंगे, जिसके कारण कोणों पर दाब अत्यधिक हो जाएगा तथा उनके फटने टूटने की आशंकाएं उतनी ज़्यादा हो जाती हैं। तो दोस्तों, कैसा लगा आपको ये अमेजिंग फैक्ट? वीडियो को लाइक और कमेंट करके ज़रूर बताएं तथा आने वाले अपडेट्स के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। धन्यवाद।